नरेश के घर में रोज सुबध दूध वाला दूध देने आता था लेकिन पिछले 2-3 दिनों से नरेश घर का दरवासा नहीं कोड रहा था और दूध वाला घर के बाहर दूध की बॉटल रखके चला जाता था घर के बार 3,000 दिनों से अकबार भी पड़े हुए थे इसलिए एक दिन दूद वाले को डाउट होता है तो वो किड़की से अंदर जाके देखता है तो नरेश मर चुका था दूद वाला तूरण डिटेक्टिव मेहल को कॉल कर देता है दिटेक्टिव मेहल तुरंद आके CCTV फुटेजेश चेक करता है तो उसे समझ आता है कि घर के बार रखी दूद की बॉटले चेंज हुई है लोजिकल आर्मी के आप इन फुटेजेश को देखके बता सकते है मेहल को ऐसा क्यों लगा कि दूद की बॉटल चेंज हुई है सोचे सोचे आज वाली दूद की बॉटल कल वाली दूद की बॉटल से ज़ादा बरी हुई है अब बला ऐसा कैसे पॉसिबल है मेहल फिर पिछले तीन चा दिनों के CCTV फुटेजेश चेक करता है लेकिन दूद की बॉटल चेंज करने कोई नहीं आया था मेहल को समद नहीं आ रहा था कि बला ऐसा कैसे हो सकता है जब कोई आया ही नहीं तो दूद की क्वांटिटी कम कैसे हुई मेहल की दिमाग का दई हो रहा था मेहल दोबारा से CCTV कैमेरे चेक करता है तो उसे एक क्लू मिलता है तो चकल आर्मी के आप इन फोटेजेस को देखकर बता सकते है मेहल को इस बार क्या क्लू मिला होगा सोचे सोचे पहले वाले CCTV फोटेजेस में सामने वाले बगीचे की घास थोड़ी छोटी है देकिन दूसरे वाले फोटेज में घास बड़ी हो गई अब बला रातो रात घास इतनी बड़ी कैसे हो सकती है मतलब जरूर कोई तो गड़ पढ़ है मेहल आसपास के लोगों से पूस्ताज करता है तो पता चलता है कि कल شाम को सामने वाली रोड से एक बड़ी रैली निकली थी लेकिन CCTV कैमरे में रैली का कोई नामो निशाद नहीं था मेहल को सारा गीम समझ आ जाता है और कैमरे में वही दिख रहाता जो खुनी दिखाना चाहता था पेएल घर के तीनो नौकर से पूछ राज करता है पहला नौकर कहता है सर मैं तो दो दिन पहले क्रॉसरी का सामान देने आया था उसके बाद से नहीं आया हूँ दूसरा नौकर कहता है मालिक ने परसो गुलाब के פूल मंगवाए थे तो मैं तो गुलाब के फूल दिये और चला गया दो दिन से चुट्टी पे हूँ तीस्ता नौकर कहता है मैं तो पिछले पंदरा दिनों से चुट्टी पर हूँ मुझे कुछ नहीं पता है इनों की बात सुनकर मैं उल्तुरा समझ जाता है कि कौन जूट पोल रहा है लेकिन क्या आप समझ पाए लोजिकल आर्मी दूसरा वाला नौकर जूट पोल रहा है तेहां से देखे करके सामने वाले पकीचे में इतने सारे गुलाब के फूल लगे हुए है फिर बला नरेश नौकर को गुलाब के फूल लाने के लिए क्यों कहेगा मतलब इनौकर जूट पोल रहा है मैं उसे पक कर लेता है चलिए अगली पहली देखते है एक गैंस्टर ने गगन को जान से मानने की दम की दी थी इसलिए गगन ने अपने घर पर पूलीस की सिक्योरिटी ले ली थी लेकिन एक मैने तक कुछ नहीं हुआ एक दिन अचानक 4-5 गुंडे गगन के गः पर आ जाते है और गगन को गोली मारकर चले जाते है गगन की घर के बाहर पूलीस की कार कड़ी हुई थी लेकिन फिर भी गुंडे गगन को मार कर चले गए और पुलिस ने कुछ नहीं किया लोजकल आर्मी क्या बता सकते है पुलिस ने गुंडों को क्यों नहीं रोका सोचे सोचे घर के बार पुलिस की कार तो खड़ी हुई है लेकिन उसमें पुलिस नहीं है लेकिन जब ये केस मेहूल तक वाचता है तो मेहूल उन गैंग्स्टर से पूचताज करता है लेकिन गैंग्स्टर कहते है कि उन्होंने गगन का मडर नहीं किया है फिर मेहूल गगन के घर पे लगे CCTV फुटेजेश चेक करता है लेकिन उसमें खुनी का चहरा ढखा हुआ था मिहूल को शहर के तीन गैंग्स्टर्स पर डाउट आता है और वो तीनों को पूछताच करने के लिए बुलाता है अचकल आर्मी क्या आप तीनों को देख के बता सकते हैं को उसे गैंग्स्टर ने गगन का मडर किया होगा सोचे सोचे जिस आदमी ने गगन को गोली मारी थी उसके गले पर एक टैटू था और ठीक वैसा ही टैटू डूसरे वाले आदमी के गले पर है बुलू से पकर लेता है टिक्टेक्टिव मेहुल रॉक्स चलिए अगली पहली देखता है सचीन अपने दोस्त अन्नू के साथ एक रेस्टोरेंट में काना काने जाता है लेकिन तब ही अचानक रेस्टोरेंट में लाइट चले जाती है और कोई अन्नू का नेकλέस गलेस से निकाल लेता है लाइट आते ही अन्नू अपका नेकलेस चेख करती है और रोने लगती है साचीन तुरन मैनेजर के पास जाता है और CCTV फोटेजिस चेक करता है थोड़ी देर तक देखने के बाद साचीन समझ जाता है कि अन्नू का necklace कौन चूरा सकता है लेकिन क्या आप समझ पर लोजिकल आर्मी लाइट जाने के पहले और बात की फोटेजिस को ध्यान से देखिए और मुझे आपका answer कमेंट करके बताए दूसरे वाले waiter को ध्यान से देखिए लाइट जाने से पहले उसने waistcoat पहन रखा था लेकिन अभी उसने waistcoat नहीं पहन रखा है और आस पास कोई waistcoat डिक नहीं रहा है इसका मतलब लाइट जाने के बाद ये waiter कहीं गया था और इसी ने अन्नू का necklace सुराया होगा चल ये अगली पहली देखते है मेहुल एक restaurant में खाना खाने जाता है मेहुल जिस table पर बैठता है उस पर already पहले से एक आदमी खाना खा रहा था मेहुल खाना order करके hand wash के लिए बातरू में चला जाता है hand wash करने के बाद मेहुल वापस अपनी table पर आकर बैठ जाता है लेकिन मेहुल को वाँ कुछ गरबर लगती है सामने वाला आदमी जो का त्यो बैठा है और अपना खाना का आ रहा है logical army क्या बता सकते हैं तो फिर मेहुल को क्या गरबर लगी और क्या अलग लगा सोचे सोचे जहां से देखिए जब मेहुल hand wash करने गया था तब उसकी टेबल वाले आदमी की थाली कुछ अलग थी पहले पनीर वाली सब्जी थाली के लेफ में रखी होई थी लेकिन हो सब्जी अभी राइट में रखी होई है मेहुल के इतने हाई-फाई डेटेक्टिव माइंड के लिए वीडियो के क्लेक तो ज़रूर बनता है चलिए अगली पहली देखता है सुबा सुबा एक पेंटर की अचानक मौत हो जाती है केस की जान्दबिन करने के लिए डेटेक्टिव मेहुल पेंटर के घर बहुत जाता है पेंटर के हाथ में एक पेंटिंग थी इंटरेस्टिंग वेरी वेरी इंटरेस्टिंग ये पेंटर ने एक प्रेस की फोटो क्यों बना रखी है सुबा सुबा घर पे तीन लोग मौजूद थे मेहुल तीनों को बुलाता है और समझ जाता है कि मडर किसने किया होगा लेकिन क्या आप समझ भाए लोजिकल आर्मी सोचे सोचे पेंटर के हाथ में जो पेंटिंग है उसमें एक आईरन प्रेस बनी हुई है और दूसरे वाले आदमी के टीशेट में भी आईनमन बना हुआ है इसका मतलब उस पेंटर ने एक हिंट छोड़ दिया था जिससे समझ आ है कि उसका खून किस ने किया है मेहुल तुरंट उसे पकड लेता है चल ये अगली भाईली देखता है दो लोग एक घीवाला और मूची एक सिक्के के बैक के लिए लड़ रहे थे केज डिटेक्टिव मेहुल के पास पहुचता है दोनों कहते हैं सिक्को का बैक उनका है सर जी की बेच बेच के पाई पाई कटा करके ये पैसा बनाया है सर जी जूते सिलसिल के ये पैसा मैंने बनाया है अब समझ से ये थी कि कैसे पता किया जाए कि सिक्को का बैक किसका है मैं उनको एक मस्त आइडिया आता है लेकिन क्या आप सोच सकते है रोजकल आरमी ये कैसे पता किया जा सकता है? मेहुल ने कॉइंस को निकाल कर पानी में डाल दिया सिक्के डालते से घी के वज़े से पानी में ओयल जैसी एक लेयर बनने लगी मेहुल उसे तुरन समझ गया कि ये सिक्को का बैक गी वाले का है जब भी वो लोगों से पैसे लेता होगा तो उसके हाथ का गी उन सिक्को में लग जाता होगा टिटेक्टिव मेहुल की इतनी समझदारी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है फिर मेहुल के सामने दूसरा केस आता है इसमें दो लोग एक डॉग के लिए फाइट कर रहे थे पहला कहता है कि डॉग मेरा है दूसरा कहता है कि डॉग बेरा है अब मेहुल कन्फ्यूज हो जाता है कि कैसे पता करे डॉग किसका है Logical Hour में क्या आपको इस solution सोच सकते है कैसे पतक किया जा सकता है Dog किसका है A या B का सोचे सोचे मेहुल दोनों आदमियों को एक एक biscuit दे देता है और Dog को छोड़ देता है अब Dog जिसके पास वो biscuit खाने पहले जाएगा वो उसी का Dog है Dog B वाले के पास चैला जाता है अगर आपके पास कोई बेटर solution है तो मुझे comment में बताओ फिर मेहुल के पास तीसरा case आता है इसमें एक बच्चा दिन भर अपना अंगुठा मूँ में चूँसता रहता है उसकी मा बड़ी परिशान थी कि बच्चे का क्या किया जाए मेहुल उसे एक मस्त आइडिया देता है क्या आपको ये आइडिया या मेहुल को दे सकते हैं सोचे सोचे मेहुल कहता है कि बच्चे को डिली चड़ी पेना दो वो दिन भर अपनी चड़ी पकड़े रहेगा तो मुँ में उंगली डाल नहीं भूल जाएगा वाव वाव मेहुल का क्या दिमाग है चलिए अगली पहली देखता है रीतु आज 18 साल की हो जाती है रीतु का छोटा भाई केक लेके आता है और घर में सभी रीतु का बड़े सेलिबरेट करते है अगले दिन रीतु के गाव में चुनाओ होने वहले थे रीतु उसके माबा पर उसका छोटा भाई चारो वोट देने के लिए गाव जाना चाते है शाम में वो चारो गाउ जाने करे रेल्वे स्टेशन पोहँच जाते हैं और अगले दिन वो चारो गाउ पोहँच जाते हैं रितु और उसके माबा बोलते हैं कि सभी मिश्राजी को वोट देंगे लेकिन रितु का भाई बोलता है रितु के बढ़ी बहने वो कली 18 साल की हुई थी लेकिन उसका भाई 18 का नहीं हो सकता क्योंकि जब बड़ी बहनी अठरा की है तो वो अठरा से कम होगा मतलब वो वोट ही नहीं दे सकता है मतलब उसने किसी को वोट नहीं दिया था जोलिए अगली पहली देखते है इन तीनों में कौन भीग रही है लॉजिकल आडमी सोचे अच्छे से सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताए वो A है, B, A है, C है और ऐसी और पहले लोग के लिए जड़ी से चानल को सब्सक्राइब कर लीजे तैंक यू